Hello everyone there, this is Shafaque Naaz. I hope you all are enjoying your life fully. तो आज इस वीडियो में हम आपके इस चैप्टर का वर्ड टू वर्ड एक्सप्लेनेशन करने वाले हैं। आज इस चैप्टर को हम गहराई से पढ़ने वाले हैं, हर एक हार्ड वर्ड का मीनिंग समझने वाले हैं। इससे पहले वाली वीडियो में हमने इस चैप्टर का समरी को पढ़े कि ये चैप्टर क्या है और किस बारे में है, शॉर्ट में ओवरव्यू करें, ठीक है, इससे पहले वाली वीडियो में। और आज इस वीडियो में हम इस चैप्टर को डिटेल्ड में पढ़ेंगे, वर्ड टू वर्ड एक्सप्लेनेशन करेंगे। ओके, आइस ब्रेकर और ब्रेनस्टॉर्मिंग भी सॉल्व हो चुका है इस चैप्टर का, सिर्फ वर्ड टू वर्ड एक्सप्लेनेशन बाकी है जो कि अब हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो सबसे पहले आपको ये मालूम होना चाहिए कि आपके इस चैप्टर के अंदर दो पार्ट्स है। पहले पार्ट का नाम है लॉस्ट इन द जंगल और दूसरे पार्ट का नाम है tracking the panther in the Nagarhole. जो फर्स्ट पार्ट है लॉस्ट इन द जंगल वो है किरण पुरंदरे से रिलेटेड, और जो सेकंड पार्ट है वो है शाह's जंक से रिलेटेड। इतनी चीज़ अपने दिमाग में पहले क्लियर रखो, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा इजी है, सिर्फ कुछ कुछ हार्ड वर्ड है उसका मीनिंग तुम लोग जान लो, फिर तो बहुत ही ज़्यादा इजी है, कुछ भी इसमें हार्ड टफ है नहीं, कुछ टेक्निकल वेक्निकल कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले हम ये बॉक्स दिया हुआ है उसको हम पढ़ लेते हैं। तो यहाँ पे वही लिखा है कि किरण पुरंदरे बहुत ही ज़्यादा फेमस एनवायरमेंटलिस्ट है और किरण पुरंदरे 400 डेज़ के लिए एक नगजीरा फॉरेस्ट, फॉरेस्ट के अंदर रहे, टोटल 400 डेज़ के लिए। और वो टोटल 400 डेज़ के अंदर उनको जो कुछ भी एक्सपीरियंस मिला, जो कुछ भी उन्होंने उधर देखे सीखे, जो कुछ भी एक्सपीरियंस उन्होंने उधर पे किए, वो सारी चीज़ उन्होंने नोट डाउन करे और उसकी एक बुक बनाए। वो बुक का नाम है साखा नगजीरा, ठीक है। उन्होंने बुक लिखे साखा नगजीरा नाम की, और वही बुक के अंदर से एक छोटा सा किस्सा आपका निकाल के आपका चैप्टर बना दिए है लॉस्ट इन द जंगल। इतना समझ गए। और ये बुक साखा नगजीरा को बहुत सारे अवार्ड्स भी मिले अपनी महाराष्ट्र गवर्नमेंट की तरफ से, यानी बहुत ही अच्छी बुक है, किरण पुरंदरे द्वारा लिखी गई। फिर यहाँ पे और भी लिखा गया है, तुम लोग पढ़ के समझ जाना कि वो उन्होंने क्या-क्या और करे हैं। मतलब ये एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से अपने लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन तुम लोग रीड कर लेना सिर्फ। फर्स्ट पार्ट में हम क्या पढ़ेंगे, किरण पुरंदरे जो जंगल में घूम गए थे, नगजीरा जंगल या उम्बरजारा जंगल, उसमें घूम गए थे, उसके बारे में हम पढ़ेंगे कि वो कैसे घूमे, उनको कब पता चला और वो जब घूम गए तो कैसा फील कर रहे थे और वो जंगल से बाहर कैसे निकले, ठीक है। ये सारी चीज़ हम फर्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे और कुछ भी नहीं है, बस इतना सा ही है। तो अब स्टार्ट करते हैं फाइनली हमारा वर्ड टू वर्ड एक्सप्लेनेशन।
तो first part lost in the jungle Kiran Purandare द्वारा लिखा गया है। ओके, स्टार्ट करते हैं अभी। The eight and half hour long day inside the hide was as fruitful as the jamba tree standing tall on the edge of Umbarzara. Kiran Purandare writer कहते हैं, राइटर अभी मैं जब भी बोलूँगी तो समझ जाना किरण पुरंदरे की बात हो रही है, जिसकी ऊपर फ़ोटो लगी हुई है, ठीक है। तो राइटर क्या बोले हैं कि साढ़े आठ घंटा इस जंगल के अंदर उतना ही अच्छा है, उतना ही फ्रूटफुल है जैसे इस जंगल के कोने में, इस जंगल के कोने में एजेस में जाम्बा ट्रीज खड़े हैं, standing tall. Before wrapping up my day at this natural water hole, I took entries of the avifauna in my field notes. तो अब साढ़े आठ घंटा फॉरेस्ट में राइटर थे, अब वो रैप कर रहे हैं, यानी अपना जो भी उन्होंने सामान लाए थे फॉरेस्ट के अंदर उसको पैक कर रहे हैं अपने गांव की तरफ जाने के लिए। गांव की तरफ मतलब अब वो जंगल में तो सोएंगे नहीं ना रात में, तो वो क्या है, रात में सोने के लिए उस जंगल के नज़दीक एक पिटजरी नाम का गांव है, उधर पे वो जाके सोते हैं, खाते हैं और फिर से सुबह होती है तो फॉरेस्ट में आते हैं और अपना काम करते हैं, ठीक है। तो साढ़े आठ घंटा हो चुका है, अभी शाम ढलने वाली है और राइटर क्या कर रहे हैं, अपना दिन रैप कर रहे हैं। लेकिन रैप करने से पहले, यानी सारे सामान की पैकिंग करने से पहले राइटर ने क्या किए, सारे आवी फाउना की, आवी फाउना मतलब क्या, कोई एरिया के बर्ड्स, जैसे होता है ना कोई बर्ड्स सिर्फ वही एरिया में पाए जाते हैं, तो, तो वही उम्बरजारा के अंदर जितने भी बर्ड्स थे, ठीक है, उम्बरजारा फॉरेस्ट के अंदर जितने भी बर्ड्स थे वो सारे बर्ड्स को उन, वो सारे बर्ड्स का उन्होंने समझो अटेंडेंस ले लिए, ऐसा अटेंडेंस टाइप ले लिए कि सब बराबर है या नहीं, ठीक है। एनवायरमेंटलिस्ट, वाइल्ड लाइफ एक्टिविस्ट लोग का यही काम होता है, वो लोग नज़र रखते हैं ये सारी चीज़ों पर। Since I was alone, I rushed to Pitzari village where I was stationed. अभी क्या बोल रहे हैं राइटर कि मैं अकेले था, ठीक है, फॉरेस्ट में मैं अकेले था। उन्होंने बर्ड्स की एंट्री करी अपने बुक में। अभी वो क्या कर रहे हैं, अपने पिटजरी गांव यानी जो फॉरेस्ट के नज़दीक में ही है उधर पे जाने की तैयारी कर रहे हैं, जहाँ पे वो रहने लगे हैं, जहाँ पे वो रहते हैं थोड़े टाइम के लिए, मतलब एक्चुअल घर नहीं है, थोड़े टाइम के लिए। फिर क्या होता है, I camouflage the hide, took my essentials, came out of the hide and stretch out to my heart's content.
कैमोफ्लॉग का मतलब मालूम है तुम लोग को? कैमोफ्लॉग मतलब क्या होता है? Disguised by the disguised by covering it to make it blend in with the environment, यानी अपने आप को कोई ऐसी चीज़ से कवर कर लेना जिससे हम एनवायरनमेंट में छुप जाएंगे। जैसे कि समझो अगर मेरे को झाड़ी के, जैसे समझो मेरे को अगर कोई ट्री के पीछे, कोई झाड़ के पीछे छुपना है और मैं अगर एकदम लाल कपड़ा या वाइट कपड़ा पहन के खड़े रहूँगी तो मैं आराम से दिखूँगी। तो अगर मुझे कोई झाड़ या कोई ग्रास वो सब के पीछे छुपना है तो मुझे हरा कपड़ा या ऐसा कुछ हरे टाइप का कुछ कपड़ा पहनना पड़ेगा। तो और छुपूंगी, और ऐसा कपड़ा पहन के अगर मैं छुपूंगी झाड़ी के पीछे तो मुझे कोई जल्दी पहचान नहीं पाएगा। मैं क्या हो जाऊंगी, सराउंडिंग से ब्लेंड हो जाऊंगी, यानी मिक्स हो जाऊंगी। इसलिए तुम लोग, इसलिए जो हमारे सोल्जर्स होते हैं उन लोग का कपड़ा ग्रीन होता है, ठीक है। वो लोग अगर कोई एनिमी, कोई दुश्मन अगर हमला करने आते हैं तो लोग ऐसा छुप जाते हैं तो जल्दी पता नहीं चलता है, ठीक है। तो अब राइटर भी फॉरेस्ट में है, फॉरेस्ट में तो डेंजर डेंजर एनिमल्स आते हैं, इंसेक्ट आते हैं, तो राइटर ने भी अपने आप को कैमोफ्लॉग किए थे, यानी अब यहाँ पे लिखा नहीं है क्या कैमोफ्लॉग किए थे, ऑफकोर्स ग्रीन कलर का ही होगा, अपने आप को छुपाने के लिए। बाई चांस कोई एनिमल आया तो जल्दी से झाड़ी के पीछे जाके छुप जाने का, ऐसा, ठीक है। तो साढ़े आठ घंटे से किरण पुरंदरे कैमोफ्लॉग हुए बैठे थे, इसलिए उन्होंने क्या किए, वो उससे बाहर निकले, केम आउट, और अपने, और अपने आप को स्ट्रेच किए, यानी एकदम अपन अंगड़ाई लेते ना खींच के, वैसा लिए, जब तक उनका दिल सेटिस्फाइड नहीं हुआ, टिल माय हार्ट्स कंटेंट, जब तक उनका दिल सेटिस्फाइड नहीं हुआ, जब तक दिल को तसल्ली नहीं मिली, उन्होंने क्या किए, अपने आप को अंगड़ाई लिए, स्ट्रेच करे, क्योंकि इतना मोटा मोटा कपड़ा पहन के बैठे हो गए ना, इसलिए। फिर क्या है, I lifted my camera bag and took the familiar trail to Pitjari. फिर उन्होंने अपना कैमरा बैग उठाए और किधर चल पड़े, अपने पिटजरी गांव में। कैसे, फैमिलियर ट्रेल मतलब उनको वो रास्ता मालूम है। जैसे समझो अगर ये फॉरेस्ट है और हर बार मैं ये फॉरेस्ट में आती हूँ तो मुझे इतना अंदाज़ा हो जाएगा कि मुझे लेफ़्ट राइट ऐसा दो, दो बार लेफ़्ट जाना है, एक बार राइट जाना है और उसके बाद ये रास्ता आ जाएगा, है ना। क्योंकि वहाँ पे तो कुछ ऐसा लिखा नहीं होता है कि लेफ़्ट जाओ राइट जाओ, अपने को खुद रास्ता पहचानना होता है। तो ये बहुत ही ज़्यादा घना जंगल है, ठीक है, एडवांस टाइप नहीं है। तो फैमिलियर ट्रेल मतलब वही, उनको मालूम है किधर जाना है किधर नहीं। फिर क्या, negotiating the webbed leaf of teak wood and mahua trees, trying to make minimal sound, trying to make minimal sound, I was treading cautiously among the woods.
और फिर बस यही बोल रहे हैं कि टीक वुड ट्रीज, मोहा ट्रीज से होते हुए एकदम स्लो स्लो आवाज़ निकालते हुए अपने आप को एकदम कॉशियसली यानी एकदम सतर्क हुए मैं क्या कर रहा था, चल रहा था अमोंग द वुड्स, यानी वहाँ पे सब लकड़ी और कोई झाड़ कटे हुए पड़े होते हैं तो वो सबसे गुजरते हुए मैं ऐसा होते हुए चल रहा था। फिर क्या है, walking alone in a jungle needs more alertness than walking with a companion. सही बात है कि जंगल में जब हम अकेले चल रहे हैं तो हद से ज़्यादा अलर्टनेस चाहिए रहती है। अलर्टनेस मतलब वही सतर्क। अगर हमारे साथ कोई कंपेनियन होगा, यानी हमारे साथ कोई दूसरा हमारा साथी होगा या कोई दूसरा हमारा फ्रेंड हमारे साथ होगा, तो इतनी अलर्टनेस नहीं चाहिए, तो इतनी अलर्टनेस हम नहीं रखेंगे तो भी चलेगा। लेकिन अगर हम अकेले हैं तो हद से ज़्यादा अलर्टनेस रखनी पड़ती है, आगे पीछे दाएँ बाएँ सब जगह हमको देखना पड़ता है खुद अकेले, ठीक है, इसलिए। फिर क्या है आगे, I was alone here like a fox. Writer बोल रहे हैं कि मैं इस जंगल में, इस उम्बरजारा, इस नगजीरा फॉरेस्ट के जंगल में, नगजीरा फॉरेस्ट में कैसा था, अलोन था, एक लोमड़ी की तरह। लोमड़ी का एग्जाम्पल इधर क्यों दिए है, ये एक प्रोवर्ब टाइप है। लोमड़ी ऐसा एनिमल है, फॉक्स ऐसा एनिमल है जो अकेले रहना पसंद करता है। उसके सामने कोई दूसरा इंसान आ जाता है या कोई दूसरा एनिमल आ जाता है, वो जल्दी से छुप के भाग जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे बस ऐसी प्रोवर्ब के थ्रू समझाए है कि मैं यहाँ पे अकेले था एक लोमड़ी की तरह, यानी मेरे आसपास और कोई भी नहीं था। नेक्स्ट क्या है, following the trail silently, watching with wide open eyes, my ears were grasping a variety of sound just when a familiar sound stunned me. और मैं वो रास्ता एकदम शांतिपूर्वक, एकदम चुपचाप होके चल ही रहा था, फॉलो कर रहा था। अपनी बड़ी बड़ी आँखें, अपनी दोनों आँखें एकदम वाइड ओपन करके, यानी बड़ी बड़ी खोल के वॉच कर रहा था, सब चीज़ को देख रहा था। मेरे दोनों कान, मेरे दोनों कान से मैं मेरे आसपास जितनी भी वैरायटी ऑफ साउंड है, जितनी भी आवाज़ निकल रही है अलग अलग टाइप की, वो सबको सुन रहा था। यानी एकदम वो अलर्ट होके चल रहे थे, आँखों से भी, कानों से भी, पैरों से भी, ठीक है। ये सब करके अभी वो क्या कर रहे हैं, चल ही रहे हैं चुपचाप। उतने में क्या होता है, एक आवाज़ उनको शॉक्ड कर देती है, स्टंट कर देती है।
वो आवाज़ कौन सी है? ख्यक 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 ख्यक। ये आवाज़ उनको सुनाई देती है जो कि एक फेमिलियर है उनके लिए। फेमिलियर मतलब जानी पहचानी। ऑफ कोर्स राइटर उधर रहते हैं तो उनको पता ही होगा एनिमल लोग की आवाज़ से वो जान पहचान रखते हैं। तो पहचान गए वो, ये किसकी आवाज़ है? लंगूर की। ठीक है, लंगूर एनिमल पता है तुम लोग को। It was a langur alarm call. अब ये क्या है? सिर्फ आवाज़ नहीं है, ये लंगूर का अलार्म कॉल है। अलार्म कॉल मतलब क्या? लंगूर लोग किसी को उठाना चाहते हैं, कुछ डेंजर, कुछ डेंजर चीज़ वो लोग ने देखे हैं, इसलिए वो जंगल के सारे दूसरे लंगूर को और सारे दूसरे एनिमल लोग को अलर्ट कर रहे हैं अलार्म बजा के। ठीक है, अलार्म हम बजाते हैं तो उठ जाते हैं, वैसे ही दूसरे एनिमल लोग सतर्क हो जाएंगे लोग की आवाज़ सुन के, खयक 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 आवाज़ सुन के दूसरे एनिमल अलर्ट हो जाएंगे। तो क्यों लोग कर रहे हैं वो हम देखेंगे आगे, क्यों लोग ऐसी आवाज़ निकाल रहे हैं। The leader of the gang of langurs was sitting on the tall tree making alarm calls. जो लंगूर्स लोग का लीडर था, ठीक है, लोग का गैंग रहता है, उसमें जो सबसे बूढ़ा, जो सबसे ओल्ड या तो जो भी हट्टा खट्टा जो भी लंगूर होता है, वो क्या है, वो ट्री के सबसे ऊंचाइयों में बैठा, सब एक ट्री है, उस वो बहुत ही लंबा ट्री है और उसके सबसे ऊपर वो बैठा है और अलार्म कॉल बजा रहा है। ठीक है, out of fear for life, ये मतलब वही बोला है, डर के मारे वो लोग ऐसी आवाज़ निकाल रहे हैं। Rest of the langur brigade continued raising the alarm calls. बाकी के सारे लंगूर लोग भी क्या हो रहे हैं, अलार्म कॉल एक दूसरे की आवाज़ सुन के वो लोग भी और आवाज़ निकाल रहे हैं। पहले एक लंगूर खयक खयक किया, उसका देख के दूसरे ने किया, उसका देख के लीडर ने किया, उसका देख के बाकी सब भी आवाज़ निकाल रहे हैं। अब क्या होता है, the network of alarm call was expanding it range as the petrified langur speeded to the trees near and far and secured their places on tree top. और अब ये लंगूर लोग का जो अलार्म कॉल बज रहा है वो इतना ज़्यादा अब रेंज, अब वो इतना ज़्यादा एक्सपांड हो रहा है, इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि दूर दूर तक जितने भी लंगूर है वो लोग क्या हो रहे हैं, पेट्रीफाइड यानी एकदम डर चुके हैं। और डर के मारे सब क्या हो रहे हैं, फॉरेस्ट में जितने भी लंगूर लोग हैं वो लोग ट्री के ऊपर चढ़ रहे हैं। ठीक है, ट्री का जो टॉप है उसमें अपनी जगह बना रहे हैं, सिक्योर कर रहे हैं। डर के मारे सारे लंगूर लोग भाग रहे हैं स्पीड में। All this upheaval was created by only one animals present, a leopard.